हालो दोस्तों नमश्कार स्वागत है आपका मेरे चैनल में जहां पे हम फोरेक्स ट्रेडिंग के बारे में बात करते हैं कि हम automation के दुरूब फोरेक्स ट्रेडिंग कैसे कर सकते हैं दोस्तों मैंने अभी एक हैज अभी का ये वीडियो MSPF ये के उपर है, इसका वीडियो मैंने पहले भी अपलोड किया है, लेकिन अभी मैं बहुत ही शॉर्ट में आपको खली ये सिर्फ ये है कि क्योंकि मेरे को इस अकाउंट से दूसरे अकाउंट में मुझे ट्रांसफर करना है, और अभी बस कुछ ही मि मैं अचली माइगरेट कर रहा हूं अपने दूसरे अकाउंट में, इसके fund मेरे को निकालने थे, इसमें अभी ज्यादा टाइम नहीं आपको वो करूँगा, ये देखिए, अब लगबग, लगबग, देखिए, इसमें strict stop loss भी है, stop loss थोड़ा सा लंबा है, लेकिन stop loss भी क्योंकि मैंने पहले के वीडियो जो मैंने दिखाया है, उसमें अच्छा है, क्योंकि इसमें stop loss भी है, इसमें take profit भी है, और इसमें कोई martingale नहीं है, और exactly आप grid भी नहीं कह सकते हैं, क्योंकि grid एक price के उपर multiple trade open करता है, तो इसमें वो भी नहीं है, इसमें hedging भी यूज नह हो सकते हैं, कि कभी-कभी जैसे कि market अगर बहुत नीचे गया, बहुत उपर गया, उसमें क्या है, कि एक point पर आने में, या फिर जो average करके एक point तक आने में, उसको थोड़े time लग सकता है, तो आपको patience रखना पड़ेगा, अगर आपको martingale यूज नहीं करना है, grid यूज नह ही करना है, आपको थोड़ा सा patience रखना है, ठीक है, मैं अब श्रमा कीजिए, मैं इसके उपर आ जाता हूं, देखे, market close हो गया है, ये वाला account मैंने recently start किया है, तो इसमें ज्यादा कुछ दिखाने के लिए नहीं है, ठीक है, इसको मैंने अभी सकता ही सारीक से इसको यूज क करूँगा, मैं आपको नहीं suggest करता हूँ कि आप इतने सारे pair आप 2500 पर यूज करें, कम से कम 500 इस वाले expert advisor के लिए मैं suggest करता हूँ MSPF के लिए, लेकिन मैंने इसको 300 के साब से मैंने यूज किया, लेकिन मैं suggest करता हूँ at least 500 के साब से, minimum आप यूज करें और उसी तरह के pair lot size देखें सेम है, ठीक है, अप lot size सब जगे सेम है, 27 अपरेल, 28 अपरेल, बहुत जादा लंबी history तो भी नहीं है, लेकिन मैं इसी वाले account को continue करूँगा, और मुझे कुछ extra भी थोड़ा सा दिखाना था, hedge expert का तो मैंने वीडियो अलड़ी share कर दिया है, और मैं इस account को या फ फिलहल मैंने सिर्फ ये pairs यूज़ किये हैं, लाल, ठीक, देखें दोस्तों ये exness का account है, और generally exness में history थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है, क्योंकि कुछ time बाद जब एक महिने से ज्यादा का account हो जाएगा, तो फिर वो history show नहीं करता है, ठीक है, तो generally ऐसा होता है कि जब आप exness में करते हैं, तो वो उसको आपका उसमें दिखा देता है, आर्किव में दिखा देता है, तो उससे अपकी trading की जो history होती है, वो छूप जाती है, इसलिए मैं इसके video upload करता रहूँगा, और report भी मैं इसकी upload करूँगा, लेकिन, या फिर एक my fx book म या फिर fx blue में भी इसका एक link में बना दूँगा, उससे अप track कर सकते हैं, क्योंकि ऐसे, हमने देखे भी कितने दिन, 27 तारीक को हमने start किया है, धाई हजार से हमने start किया था, तो almost हमने, मैं, 4500 दॉलर, लगबग लगबग 20% तो नहीं लेकिन 17-18% अलड़ी, तो ऐसा नही है, तो वो depend करता है, सब कुछ market के उपर, तो मेरको यहीं दिखाना था अभी, कि market close हो गई है, इसलिए कोई fluctuation नहीं है अभी, और अगर आप इसकी history भी अगर मैं निकाल के दिखा हूँ आपको, history वैसे बहुत short है, इसलिए मैं को को करना नहीं चाहता, लेकिन ठीक है, इसक 6th में, 22, ठीक है, एको desktop सेफ कर लेता हूँ, यह मेरे hedge expert का जो मैं अभी वीडियो बनाया था, ठीक है, यह धाई हजार से हमने इसको start किया था, यह मैंने sent account रखा है, क्योंकि sent account में मुझे बार बार निकालने है और उसका जंजट नहीं है, तो जो पहला वाला जो आपने MSP यह देखा, उसके अंदर वो standard account है, तो उतना, क्योंकि जरूरत जब होती है, तो फिर वो withdraw भी करना पड़ता है, मैंने sent account ही उसके है, वैसे sent account में preferred नहीं करता हूँ, लेकिन मैं और ज्यादा पैसे नहीं लगाना चाह रहा था, in fact, क्योंकि performance आपको देखनी है तो आप sent account मे देखो, demo account में देखो, चाहिए किसी में देखो, उससे कुछ, जबकि result आपको, जो standard account होगा, जिसमें ECN account होगा, low spread का होगा, उसमें आपको result और better मिलेगा, यह देखे है, floating PL minus 111, actually इसको minus 100 के आसपास होना चाहिए था, लेकिन क्या है न कि, क्योंकि market close हो गया, तो सारा spread और वीडियो बनाऊंगा, लेकिन इस account को थोड़ा सा और पुराना होने दीजे, या फिर अगर मैं standard account के साथ, यदि मैं को दूसरा account यूज करता हूँ, तो उसको भी, उसका account, उसके भी वीडियो में बनाऊंगा, लेकिन यह काफी interesting है, जो कि मेरे को पसंद भी है काफी, त फ्यूचर में, फिलहाल के लिए, यह मेरा sent account का वीडियो है, छोटा सा sent account, in fact, तो क्योंकि मेरे को सिर्फ आपको शो करना था, क्योंकि बीच में deposit withdrawal करने का जंजट नहीं है, क्योंकि sent account है, छोटा सा account है, तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं इसी को continue करूँगा, या फिर अगर मै standard account में, अगर मैं move करता हूँ, तो फिर मैं उस पर वो करूँगा, क्योंकि मेरे को बाकी दूसरे account से मेरे को withdrawal करना है, चलिए दोस्तों, खुश रहें, स्वास्त रहें, प्रसंद रहें, आपका दिन शोबह, धन्यवाद,